राजद के पूर्व सांसद और तेजस्वी यादव के बेहद करीबी सरफराज आलम और सरफराज आलम को अररिया की जनता ने पकड़कर दम भर पीट दिया और उसके बाद वीडियो भी बना दिया। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल करते हुए कहा कि देखिए, ये अररिया का पूर्व सांसद है, राजद का नेता सरफराज आलम है, ये गंदी हरकतें कर रहा है। और अब गंदी हरकतें क्या कर रहा है वो हम आपको बताते हैं। सरफराज आलम को होटल में लोगों ने पकड़ा और उसके बाद उनको बुरी तरीके से घसीट कर सड़कों पर ले जाया गया, वीडियो बनाया गया और बताया गया कि ये अररिया का पूर्व सांसद है, राजद का नेता है और ये गंदा काम कर रहा था। और गंदा काम क्या है वो हम आपको बताते हैं, लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब सरफराज आलम का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। सरफराज आलम कौन है? तो सरफराज आलम राजद का पूर्व सांसद है, तेजस्वी यादव का बेहद करीबी नेता है और मोहम्मद तस्लीमुद्दीन का बेटा है। अब मोहम्मद तस्लीमुद्दीन राजद के बड़े नेता थे, लगातार सांसद रहे हैं, अररिया से वो सांसद थे। उनकी मृत्यु के बाद उपचुनाव हुआ और वहां पर सरफराज आलम ने जीत हासिल किया। और अब सरफराज आलम का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें उनको कुछ लोग पकड़ कर ले जा रहे हैं, कह रहे हैं कि ये गंदा काम कर रहा था। अब गंदा काम क्या है वो बताते हैं। सरफराज आलम अपने साले की शादी करा रहे थे और दूसरी शादी करा रहे थे। एक होटल के अंदर निकाह करवा रहे थे अपने साले की, और साले की जो पहली पत्नी है जिसका नाम है राहत परवीन, राहत परवीन जो है वो थाने पहुंचती है, वहां से पुलिस को कंप्लेन करती है और उसके बाद अपने भाइयों के साथ और अपने गांव वालों के साथ सरफराज आलम को ढूंढने लगती है। फिर उसे पता चलता है कि सरफराज आलम अपने साले के साथ एक होटल में दूसरी लड़की के साथ निकाह करवा रहा है। सरफराज आलम की पूरी फैमिली वहां मौजूद रहती है, सरफराज की पत्नी, उनके बच्चे, सभी लोग वहां मौजूद रहते हैं। इनके सात बच्चे हैं, सातों वहां मौजूद रहते हैं, पत्नी मौजूद रहती है और वहां पर निकाह करवाया जाता है। और उसके बाद जब साले की पहली पत्नी वहां पहुंच जाती है तो पूरा बवाल हो जाता है। बवाल इतना होता है कि रात के अंधेरे में सरफराज आलम को पूरी तरीके से लोग घेर लेते हैं और कॉलर पकड़ के, हाथ पकड़कर खींचते हुए ले जाते हैं। कहते हैं कि ये अररिया का पूर्व सांसद है, राजद का नेता है, देख लीजिए किस तरीके से ये अपने साले की शादी करवा रहा है। और ये तस्वीर देखिए, सांसद महोदय का पसीना छूट गया है। बगल में उनका एक बॉडीगार्ड भी है, वो भी पूरी सुरक्षा दे रहा है। वो प्रयास कर रहा है कि किसी तरीके से सरफराज आलम को बचा लिया जाए, लेकिन भीड़ जो है इतना उग्र थी, भीड़ के अंदर गुस्सा था, क्योंकि इनके साले की शादी दूसरी हो रही थी। साले का नाम जो है मुनाफ है। मुनाफ की शादी राहत परवीन से हो चुकी थी, लेकिन राहत परवीन को छोड़कर वो दूसरी शादी करवा कर रहे थे और इसमें मदद कर रहे थे इनके जीजा सरफराज आलम। और सरफराज आलम की मुश्किलें तब बढ़ गई जब मुनाफ की पहली पत्नी राहत परवीन जो है वो होटल में अपने भाइयों को और अपने गांव वालों को लेकर पहुंच जाती है और उसके बाद गांव वाले सरफराज को पकड़कर पीट देते हैं और उसके बाद घसीटते हुए सड़क पर ले जाते हैं। बताते हैं कि किस तरीके से राजद का पूर्व सांसद और अररिया का अभी वर्तमान कहें तो मतलब 2024 का भावी कैंडिडेट है, कह रहा है कि हम चुनाव लड़ेंगे और देख लीजिए ये क्या कर रहा है। वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वायरल हुआ। हमने सोचा आपको भी बताया जाए कि किस तरीके से Tejashwi यादव का करीबी नेता अपने साले की दूसरी शादी होटल में करवा रहा था और फिर गांव वालों ने उसे पकड़कर दम भर पीट दिया है। और अब देखिए क्या होता है, मामला थाने तक पहुंच गया है, क्योंकि सरफराज की जो साले की पत्नी है वो थाने में जाकर एफआईआर दर्ज करा चुकी है कि सरफराज जो है वो जबरदस्ती अपने साले की शादी करवा रहे थे, जबकि उसका साला शादी नहीं करना चाहता था। अब देखिए मामले में क्या तूल पकड़ता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Janta Junction.